नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है SIKHO SIKHAO चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ये देखिए हमारे पास एक इमेज है, ठीक है। मैंने इसे गूगल से डाउनलोड किया है और ये भी इमेज जो है मैंने गूगल से डाउनलोड किया है। तो यहाँ पे देखिए इनकी वेबसाइट है A I E double S dot in. तो जिनकी भी फाइल है क्रेडिट उन्हीं को जाता है। मैं यहाँ पे सिर्फ ये जो डिजाइनिंग है ये बताने की कोशिश कर रहा हूं। ओके, अब आते हैं मैंने जो बनाया उस पर। और जितने भी यहाँ पे लोगो है ना, मैंने गूगल से डाउनलोड किया है, तो जिनकी भी फाइलें हैं वो क्रेडिट उन्हीं को जाता है। और यहाँ पे ये जो पिक है, ये जो फोटो है, मैंने यहाँ से ये जो देखिए इस वेबसाइट से डाउनलोड की है, ये देख लीजिए। तो जिनकी भी फाइल है क्रेडिट उन्हीं को जाता है। और यहाँ पे देखिए इनका कुछ चार्जें हैं, यहाँ पे देख लीजिए आप। तो अगर आप इसे यूज कर रहे हो तो इनका बिल्कुल ये चार्ज, ये प्लान जो भी है इनका आप देख लीजिएगा, उसके बाद ही इस फोटो को आप यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको बताने के लिए इसका यूज कर रहा हूं। अब बात आती है कि इसे किस तरह से बनाया जा सकता है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे देखिए इस तरह से बना के रखा हुआ है और इस साइड में रख देता हूं, ठीक है। इसे मैं यहां ले आता हूं ताकि आपको बताने में मुझे आसानी हो। जब कभी भी हम लोग कोई भी डिजाइन बनाएं तो आप कोशिश कीजिएगा कि सेम ही नहीं बनाना है। मैंने यहाँ पे देखिए आपको सेम ही करीब करीब बना के बताया हुआ है, लेकिन आपको टू कॉपी नहीं करना है, आपको अपना कुछ वहां पे डालना है। तो सबसे पहले यहां पे इंस्टीट्यूट का नाम आ जाएगा। तो चलिए हम लोग यहां से एक डबल क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास यहाँ पे एक रेक्टेंगल आ जाएगी और यहाँ से कुछ इस तरह से कर लेते हैं। ये हमारे पेज आ गई। अब हमें इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है, तो मैं इंस्टीट्यूट का नाम लिखने में समय को बर्बाद नहीं करना चाहता और इस तरह से लोगो आ जाएगी। इतना हमारा काम हो गया। अब जो भी चीज लिखा हुआ है, मैं देखिए सेम ही चीज यहां पे लिख दे रहा हूं। आप लोग बोलिएगा कि ये क्या हुआ बताने का तरीका। एक्चुअली बात ये होती है कि हमें अपने समय को भी देखते हुए चलना है, ठीक है। जो चीजें हैं नई नई चीजें, वो चीज मैं आपको बताने वाला हूं। अब ये देखिए यहाँ पे एडमिशन ओपन जो लिखा हुआ है, तो इस पे देखिए थोड़ी बोल्ड है, इस पे उतनी बोल्ड नहीं है, तो वो फॉन्ट के प्रॉब्लम है। यहाँ पे मैंने जो फॉन्ट लिया हुआ है वो टाइम्स न्यू रोमन लिया हुआ है, ताकि आप लोगों को वो फॉन्ट कहीं सर्च करने की जरूरत ना हो, आपके पास आसानी से ये फॉन्ट मिल जाएगा। आपके पास एक बार आ जाए उसके बाद आप चेंज कर करके कर करके देख लीजिएगा कि कौन सा आपके पास फॉन्ट अवेलेबल है। अब इस तरह से हम कैसे बनाएं, Corel Draw पे अवेलेबल नहीं है, तो देखिए Corel Draw पे है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं है। तो आप यहाँ पे आ सकते हैं शेप पे, शेप पे यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ है। फिर अगर आप यहाँ पे जाते हैं, ये देखिए यहाँ पे छोटी सी एरो पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एरोज आ जाते हैं। तो हम लोग बैनर शेप पे चलते हैं, तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से हमारे पास आ जाते हैं। अगर वो भी आप नहीं चाहते हैं कि ये नहीं और कुछ चाहिए हमें, तो अब चले जाइए एम एस वर्ड पे।
ये देखिए मैं एम एस वर्ड पे आ गया हूँ। उसके बाद हमें जाना है इंसर्ट पे और यहाँ पर शेप का ऑप्शन है। यहाँ से आपको ढेरों यहाँ पे शेप मिलने वाली है। आपको जो भी पसंद हो उस पर बस आपको क्या करना है, एक बार क्लिक करना है और उसे वहां पे लेके जाना है। तो चलिए देख लेते हैं किसे ले जाना है। तो हमें ये चाहिए, चलिए इस तरह से हम लोग कुछ ड्रैग कर लेते हैं। ठीक है, आप चाहे तो यहाँ पे भी कलर कर सकते हैं या फिर आप Corel Draw पे भी कलर कर सकते हैं। इतना करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, राइट क्लिक और यहाँ से कॉपी या कट जो भी करना चाहें कट सकते हैं। मैं यहाँ से कट करता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं कंट्रोल भी यानी कि पेस्ट कर देता हूँ। तो वो देखिए हमारे पास कुछ इस तरह से आ गया है। ठीक है, इसे अपने हिसाब से रोटेट कर लीजिएगा जिस तरह का आपको चाहिए। मैं सिर्फ आइडिया के लिए आपको ये चीज बता रहा हूँ और इसे अच्छे अच्छे आप बना सकते हैं। ठीक है, ये हमारा हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये छोटे छोटे देखिए यहाँ पे तीन, ये मुझे नहीं चाहिए। तो क्या करना है आपको, राइट क्लिक और यहाँ पे अनग्रुप ऑब्जेक्ट्स। चलिए हमारा ये हो गया। अब सेलेक्ट कीजिए और डिलीट कीजिए, सेलेक्ट कीजिए, डिलीट कीजिए, सेलेक्ट कीजिए, डिलीट कीजिए। ये देखिए प्रॉब्लम क्या आ जाती है कि हमने तो अनग्रुप कर दिया लेकिन यहाँ पे देखिए अब कलर ही नहीं हो रहा है। ठीक है, तो इसी के लिए मैंने आपको बताया कि मैं आपको वो चीज बताऊंगा जो प्रॉब्लम आने वाली है। तो चलिए कंट्रोल जेड करके अंडू कर देते हैं। अब देखिए हम लोग यहाँ पे फिर से पेस्ट करते हैं। हटा दिया मैंने, देखिए कुछ भी नहीं है। मैं कंट्रोल भी अगेन करता हूँ यानी कि पेस्ट करता हूँ। अब आपको क्या करना है, इसे जो भी कलर से, जिस भी कलर से फिल करना है उस कलर से आप फिल कर दीजिए। हमारा हो गया। अब इसे क्या करना है, आपको अनग्रुप कर देना है। अब इसे डिलीट कर दीजिए। चलिए फिर से सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल जी यानी कि फिर से मैंने ग्रुप कर दिया। अनग्रुप करने के बाद फिर से मैंने ग्रुप कर दिया और इसे इस तरह से रोटेट करने के बाद इसे थोड़ा सा इधर कर देते हैं और इसे जो है हम लोग कुछ इस साइड, और इसे अपने हिसाब से देख लीजिएगा आप लोग को कितना अच्छा लगे। ये ठीक लग रहा है। राइट क्लिक करते हैं, इसकी आउटलाइन यहाँ से रिमूव कर देते हैं। तो ये देखिए करीब करीब हमारा सेमी शेप यहाँ पे बन के आ जाता है, है कि नहीं। अब यहाँ पे ये जो टेक्स्ट है मैं यहाँ पे इसे इस तरह से लेके आ जाता हूँ। यहाँ पे जो मैंने यूज किया इस तरह से लिखना आपको तो मैं नहीं बता रहा हूँ। ये देखिए इस तरह से जो यहाँ पे राउंडेड है, ये से मैंने क्या किया वो देख लीजिए। मैंने क्या किया, यहाँ से एक इलिप्स टूल लिया और कुछ इस तरह से मैंने उसे कर दिया है। ये देखिए, ठीक है, मैंने कुछ इस तरह से कर दिया और इसे कलर से फिल कर दिया। इतना हमारा जब हो जाए फिर से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से एक रेक्टेंगल ले लेते हैं और ओके, तो ये सिलेक्टेड ही हमारा। उसके बाद इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सेकंड जो हमारा ऑप्शन है ट्रिम का, इसे कर देना है आपको। चलिए डिलीट करते हैं इसे और इसे भी। तो ये देखिए हमारे पास कुछ इस तरह से आ जाता है।
और इसे मैं कुछ अप कर लेता हूँ। ये अभी हमें दिक्कत नहीं करेगा, <laughs> कुछ देर वेट कर लीजिए। ये इमेज मैंने जैसे कि आपको बताया कि वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ है, तो जिनकी भी फाइलें क्रेडिट उन्हीं को जाता है। हो गया। उसी तरह से यहाँ पे आपको टेक्स्ट को सजा के लिख लेना है और यहाँ पे लाके मतलब यहाँ पे आपको लिख लेना है। मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, लेकिन आपको ये चीज़ नहीं करना है। अब देखिए इसी में हमारा कितना समय लग जा रहा है। अगर मैं एक एक चीज़ें आपको बनाना बता देता कि इसे किस तरह से कलर करना है, इसे किस तरह से कलर करना है, तो वीडियो कितनी बड़ी बन जाती। तो मैं एक दो चीज़ें तो आपको बता ही दूंगा आपको क्या करना है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ से एक रेक्टेंगल लिया कुछ इस तरह से, उसके बाद इसे कलर से फिल किया, हो गया। आउटलाइन इस पर मैंने वाइट ले लिया और यहाँ से इसे शायद मैंने 1.5 कर दिया हुआ था। उसके मैंने, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया हुआ है, और क्या है, बस सेम ही चीज़ हमारे पास आ गया ना। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे किया हुआ है। अब ये जो लाइनें हैं मैंने यहाँ से फ्री हैंड टूल लिया कुछ इस तरह से, इसकी साइज मैंने 1 कर दिया हुआ था। और यहाँ से अगर आप मेरे शुरू से वीडियो देखते हैं ना, तो इस पर मैंने ये चीज़ यूज़ किया हुआ था और इस पर भी मैंने वही चीज़ ओ ये, तो आप देख सकते हैं, इसे राइट क्लिक करके व्हाइट मैंने कर दिया, तो आप देख लीजिए, है ना। चलिए डिलीट कर देते हैं। अब हमारा इतना काम हो गया है, अब हमें ये बनाना है, ठीक है। तो मैं आपको ये तो आप लोग बना ही लीजिएगा, क्योंकि ये जो है कुछ है नहीं, बस लिखा हुआ है। और, अ, College की जो लोगो है, university की जो लोगो है, मैंने गूगल से सर्च करके डाउनलोड कर लिया हुआ है। हो गया। बाकी आपको इन सबको लिख लेना है। अब बात आती है इसे किस तरह से बनाए, तो मैं आपको ये चीज अभी बता देता हूं। कई तरह से इसे बना सकते हैं, वो टोटली आपकी मर्जी है। मैं यहाँ पे जो चीज बता रहा हूं वो देख लीजिए, कलर से फिल कर दीजिए, जो भी कलर आपको पसंद हो, राइट क्लिक करके इसके आउटलाइन रिमूव कर, मैंने कर दिया। यहाँ से फिर से रेक्टेंगल लेंगे इस तरह से कुछ, और इसे जो है कुछ इस तरह से हम लोग कट आउट करना चाह रहे हैं। तो इसे उठा के यहाँ पे ले आइए, राइट क्लिक और यहाँ पे क्लिक, ये देखिए कट गया हमारा, है ना। उसके बाद जो भी कलर से आपको फिल करना हो आप उस पर वो कलर यूज कर सकते हैं। तो एक दो चीजें जो हैं जो आपको प्रॉब्लम आने वाली थी वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया हुआ है। इसे मैं और थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ।
और ऑथराइज सेंटर को भी आपको वही चीज करना है जैसे कि हमने हेल्पलाइन नंबर को किया। चलिए हमारा इतना तो हो गया, लेकिन इस साइड कलर है, इस पे नहीं है। इसके लिए मैंने क्या किया, अपने कीबोर्ड से जी प्रेस किया, ठीक है। जी यानी कि यहाँ पे एक टूल होता है इंटरएक्टिव फिल टूल, और उसके बाद हमें इस तरह से ड्रैग कर देना है। अब इस पे देखिए ब्लैक आ गया है, तो ब्लैक को क्या करते हैं हम लोग इस साइड लेके आते हैं और इस कलर को हमें इस साइड लेके आना है। यहाँ पे जो भी कलर आपको फिल करना है इसे ड्रैग करके यहाँ पे ले आके छोड़ दीजिए। ये देखिए हो गया। अब ये जो व्हाइट है इसे ऊपर की ओर लेते जाइए, जितना आपको चाहिए वो देख लीजिएगा, ठीक है। इस साइड आपको रिमूव करना है तो इसे घुमा दीजिए, ये देखिए। तो ये टोटली आपकी मर्जी है, आप इसे किस तरह से बनाना चाह रहे हैं। तो आप देख सकते हैं हमने कुछ इस तरह से बना लिया हुआ है, ठीक है। मैं हमेशा आपको यही रिकमेंड करूंगा कि जब कभी आप कोई भी डिजाइन बनाएं, अपना खुद का बनाएं, ना कि किसी का कॉपी का। मैं यहाँ पे सिर्फ एक आइडिया के लिए आपको इनकी जो बैनर है, फ्लैक्स है, जो भी कहें, तो यहां से मैंने आपको ये चीज बताया, लेकिन आपको ये चीज नहीं करना है, ठीक है। आपको नया चीज करना है। इन चीजों को अलग-अलग तरीके से अरेंज कर सकते हैं। ये देखिए रेक्टेंगल पे है, इसे थोड़ा सा आप क्या कर सकते हैं, इसे थोड़ा सा आप राउंड कर सकते हैं, ये देखिए। तो बहुत सारे आइडियाज हैं, आप किस तरह से आप उसे यूज करना चाहेंगे ये टोटली आपकी मर्जी है। ओके, तो ये जो फाइल है मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हुआ है, आप इसे डाउनलोड करके इसे सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले यहां पे इसे रखना है, ठीक है। और समय बचाने के लिए आपको भी यही चीज करना है। देखिए इस तरह से आपको बनाना है, आपको लिखना नहीं है। एक आपने इस तरह से बना लिया, अब सारे को आप हटा दीजिए, ठीक है, सारे को हटा दीजिए। या फिर आपके पास क्या करना है, आपके पास सिर्फ टेक्स्ट है, इन सबको हटा दीजिए आप, इन सबको, इन सबको, और आपके पास कुछ भी डिजाइन नहीं है, ठीक है, कुछ भी डिजाइन नहीं है, आपके पास सिर्फ टेक्स्ट है। तो आप इसे किस तरह से डिजाइनिंग करना चाहते हैं कर सकते हैं, और देखिए कि आप कितना अच्छा डिजाइनिंग कर पा रहे हैं। ओके, आशा करता हूं मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। और ये जो फाइल अगर आपको डाउनलोड करनी है तो मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हुआ है, आप वहां से इसे जो है आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आशा करता हूं मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आया हो। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं ना, अगर मेरे वीडियो आप लोग को अच्छे लगते हो तो please subscribe my channel and like and share. Thank you, have fun, bye bye.